गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कल हमने पढ़ा था कि वर्ण क्या होते हैं और उसके भेद कितने हैं। वर्ण क्या होते हैं? कि भाई भाषा की वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके हम टुकड़े नहीं कर सकते, वो क्या कहलाते हैं? वर्ण कहलाते हैं। और उसके भेद थे स्वर और व्यंजन। स्वर और व्यंजनों के बारे में हमने जान लिया था। स्वर ग्यारह होते हैं, व्यंजन तैंतीस होते हैं, स्वर स्वतंत्र होते हैं, व्यंजन स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं। और ये बोलने में सरल हो, स्वर बोलने में सरल होते हैं, व्यंजन थोड़े कठिन होते हैं उच्चारण करने में। आगे हम पढ़ रहे हैं, उसका नेक्स्ट पेज है। आ, सभी व्यंजनों में ए स्वर मिला हुआ होता है। ये मैंने आपको शायद कल बता दिया था कि सभी वर्ण अगर हम बोलते हैं तो उसके आगे किसकी ध्वनि निकलती है? ए की निकलती है। किसी भी व्यंजन को स्वर के बिना लिखना हो तो उसके साथ हलंत लगा दिया जाता है। जैसे देखिए, अगर हमें अ को अलग करके लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे? क के नीचे तिरछी रेखा, मैं के नीचे तिरछी रेखा, प के नीचे तिरछी रेखा, भ के नीचे तिरछी रेखा, ऐसे लिख देंगे। अगर हमें एस ए को हटाकर वे कोई भी व्यंजन लिखना होगा तो। आगे देखिए, स्वरों तथा व्यंजनों के क्रमबद्ध समूह को वर्णमाला कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में 11 स्वर और 33 व्यंजन मिलाकर कुछ चौवालीस वर्ण होते हैं। हिंदी वर्णमाला में ग्यारह तो स्वर हो गए, तैंतीस व्यंजन हो गए, कुल वर्ण कितने होते हैं? चौवालीस होते हैं। और वर्णमाला किससे बनती है? स्वर तथा व्यंजनों के क्रमबद्ध, यानी एक के बाद पहले स्वर फिर व्यंजन, एक के बाद एक जैसे लिखे हुए होते हैं ना, वैसे के वैसे लिखना उसको और उन सबको एक साथ समूह में होना, वो क्या कहलाता है? वर्णमाला कहलाती है। आगे देखिए, आगत ध्वनियाँ। आगत ध्वनियाँ यानी आगत, किसी आना कहाँ से आई? देखिए, कुछ ध्वनियाँ अन्य भाषाओं के प्रभाव से हमारी हिंदी भाषा में आई, ऐसी ध्वनियों को आगत ध्वनियाँ कहते हैं। जैसे ये हिंदी की नहीं है लेकिन अन्य भाषा के प्रभाव से हिंदी भाषा में आ गई है, इसलिए इनको आगत, आई हुई, इसलिए इन्हें आगत ध्वनियाँ कहते हैं। आगत स्वर है एक, एक आगत व्यंजन है, दो आगत व्यंजन है और एक आगत स्वर है। ये आ के ऊपर ये चांद लगा हुआ है, इसको क्या बोलते हैं? ओ। तो देखिए अंग्रेजी से, ये कौन सी भाषा से आई है? अंग्रेजी भाषा से, जैसे कॉलेज, ऑफर। आगत व्यंजन ज ओ फ, ये किससे कौन सी भाषा से आई है? उर्दू से, जैसे कागज, बाजार।
ये जैसे हम कॉलेज लिखते हैं तो इंग्लिश में भी हमें उसको कॉलेज को कॉलेज ही पढ़ेंगे। जैसे डॉक्टर लिखते हैं तो डॉक्टर ही पढ़ेंगे और ऑफ़र लिखते हैं तो ऑफ़र हिंदी में भी ऑफ़र का ऑफ़र लिख देंगे और इंग्लिश में तो बोलेंगे ही उसको ऑफ़र। तो इसलिए ये अन्य भाषा के प्रभाव से हमारी हिंदी भाषा के प्रभाव हमारी हिंदी भाषा में आ गई है, इसलिए इनको बोलते हैं आगत ध्वनियाँ। अतिरिक्त व्यंजन, आपने सारे व्यंजन लिखे, उसके बाद में ये भी लिखे होंगे ड और ढ। ड और ढ के नीचे जो ये बिंदु लगा है, इसलिए इसको क्या बोल देते हैं, अतिरिक्त व्यंजन। अगर ये बिंदु नहीं होता है तो ये व्यंजन में आ जाते हैं। तो ये शब्द के बीच में या अंत में प्रयोग किए जाते हैं। कैसे प्रयोग किए जाते हैं, या तो बीच में या अंत में। जैसे सड़क, पढ़ाई, चढ़ चढ़ाई, चढ़ना आदि में ये बीच में प्रयोग किए जाते हैं या लास्ट में प्रयोग किए जाते हैं। आगे देखिए, ये समझ में आ गए ना अतिरिक्त व्यंजन क्या होते हैं। ये व्यंजन नहीं है, ये क्या कहलाते हैं, अतिरिक्त व्यंजन। अतिरिक्त व्यंजन क्यों कहलाते हैं, देखिए इनके नीचे बिंदु लगा हुआ होता है और ये बिंदु लगे शब्द आपने बहुत, बिंदु लगे जो व्यंजन है ये बहुत शब्दों में पढ़े होंगे आपने, बहुत से शब्द होते हैं इनसे बने हुए। आगे देखिए संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन क्या होते हैं, संयुक्त यानी इकट्ठा होना यानी जोड़ना, या एक व्यंजन या सॉरी दो व्यंजनों के जोड़ से जो व्यंजन बना हुआ होता है वो क्या कहलाता है, संयुक्त व्यंजन कहलाता है। संयुक्त व्यंजन चार होते हैं। देखिए अक्षय किससे बना है, क और श से, क्षमा। त्रय किससे बना है, त और र से, त्र, मित्र। इसमें आवाज़ आ रही है ना त और र की दोनों की, ऐसे ही अक्षय में आ रही है क और श की। और जय य से बना है ज्ञ, तो इसमें भी ज्ञानी, तो जय और ये दोनों की आवाज़ आती है। और स और र से बना है श्र, श्रमिक, तो इसमें भी स और र दोनों की ध्वनि सुनाई देती है जब हम इसका उच्चारण करते हैं। तो दो व्यंजनों के मिले हुए रूप को क्या कहेंगे, संयुक्त व्यंजन। ये मैंने आपको बताया है कि जब दो व्यंजनों को जोड़कर एक व्यंजन बनता है तो इसलिए हम उसको संयुक्त व्यंजन बोलते हैं। आगे देखिए अयोगवाह। अयोगवाह क्या होते हैं, हिंदी वर्णमाला में कुछ ऐसे वर्ण हैं जो न तो स्वर है और न ही वह व्यंजन है। ना तो वह स्वर है ना ही वह व्यंजन है। ना तो इन्हों इनको हमने स्वरों में गिना ना लिखा, ना ही व्यंजनों में लिखा और गिना। तो ऐसे वर्णों को हम क्या कहेंगे, अयोगवाह कहते हैं। जैसे अंग, इसको क्या कहेंगे? अ के ऊपर जो बिंदु लगा है तो इसका नाम है अनुस्वार। अब ए के ऊपर जो चाँद बिंदु लगा है उसका नाम है अनुनासिक। अब ए के आगे जो दो बिंदु लगे हैं इनका नाम है विसर्ग। तो ये अनुस्वार, अनुनासिक और विसर्ग कहलाते हैं। अनुस्वार क्या होता है? देखिए, वर्ण के ऊपर जब एक बिंदु लगाया जाता है तो उसे अनुस्वार कहते हैं। ये वर्णमाला के प्रत्येक वर्ग का पांचवा अक्षर होता है। ज़्यादा हम इसको किसमें उपयोग करते हैं? न और मैं में उपयोग करते हैं। तो न और मैं किसके, हमारी जो वर्णमाला है उसका जैसे त, थ, द, ध, न, न कौन सा अक्षर हुआ तय तय वर्ग का? पांचवा। ऐसे ही प, फ, ब, भ, म, ये भी कौन सा अक्षर हुआ? पांचवा। तो ये यह वर्णमाला के प्रत्येक वर्ग का कौन सा अक्षर कहलाया? पंचम अक्षर, यानी पांचवा अक्षर। प्रत्येक वर्णमाला के जो अक्षर उपयोग में लाया जाएगा बिंदु के रूप में, वो वर्णमाला का पांचवा अक्षर होता है। जैसे झंडा, अब आपने झंडा ऐसे भी लिखा हुआ देखा होगा, तो ये क्या है? ये क्या है भाई? ये ट वर्ग, ट वर्ग का पांचवा अक्षर है ना इसके बीच में, ये इसके बीच में ट वर्ग का पांचवा अक्षर ही है। तो ये क्या है? अब अब इसको हम ऐसे लिख देते हैं, अनुस्वार का रूप बना दिया। तो अभी भी ये झंडा ही है ना, तो आपको समझ में आया ना कि अनुस्वार प्रत्येक वर्ण का, प्रत्येक वर्ग का जो पांचवा अक्षर है ना, प्रत्येक वर्ण हमारी वर्णमाला का, उसका क्या होता है? ये रूप होता है दूसरा, अनुस्वार के रूप में लिख देते हैं हम उसको। आगे देखिए, अनुनासिक वर्ण के ऊपर जब चंद्र बिंदु का चिन्ह लगाया जाता है तो उसे अनुनासिक कहते हैं। जैसे सांप, आंख, चाँद, कुआँ, ये अनुनासिक होते हैं। आगे है विसर्ग। वर्ण के आगे जब दो बिंदु लगाए जाते हैं तो उसे हम विसर्ग कहते हैं। इसका चिन्ह ये है, ये दो बिंदु देख रहे हैं आप, ये क्या होते हैं? ये कहलाता है विसर्ग। ये विसर्ग है। जैसे देखिए, प्रातः, अतः, क्रमशः, नमः आदि।
ऐसे आपने और भी वर्ण देखे होंगे और भी अक्षर देखे होंगे जिनके आगे ये दो बिंदु आपको लगे हुए मिलते हैं। तो ये दो बिंदु क्या कहलाते हैं? ये विसर्ग है और इसका चिन्ह है, ये दो बिंदु लगे हुए मिलते हैं। तो अनुनासिक, अनुस्वार और विसर्ग आपको समझ में आ गया होगा। अनुस्वार ऊपर जो एक बिंदु लगा हुआ होता है वो अनुनासिक क्या होता है? चाँद बिंदु के अंदर बिंदु होता है, चाँद के चाँद बनाकर उसके अंदर बिंदु, और जब दो बिंदु लगे हुए होते हैं तो वो विसर्ग होते हैं। संयुक्त अक्षर, जैसे संयुक्त व्यंजन थे वैसे संयुक्त अक्षर हैं। दो व्यंजनों को मिलाने से संयुक्त अक्षर बनते हैं। इससे पहला अक्षर स्वर रहित तथा दूसरा स्वर युक्त होता है। पहला अक्षर स्वर रहित, दूसरा स्वर सहित। पहले में तो अ होगा, यानी आपको बताया था कि सभी व्यंजनों में किसकी ध्वनि आती है? ए की। तो ए मिला हुआ होता है, तो पहले अक्षर में तो ए नहीं मिला हुआ होगा और दूसरे अक्षर में ए मिला हुआ होगा। ये देखिए च और छ से बनाया हुआ है छ, तो मच्छर, अच्छा, ग और य से ज्ञ, ग्यारह, अयोग्य। तो इन दोनों को साथ में बोलना पड़ता है और ये दोनों दो व्यंजनों से मिलकर बने हुए होते हैं, इसलिए इनको संयुक्ताक्षर कहते हैं। जैसे अम्मा चम्मच, जैसे लल, दिल्ली बिल्ली, ल ल से। आगे देखिए संयुक्त अक्षर आपको समझ में आ गए होंगे क्या होते हैं कि पहला अक्षर तो स्वर के रहित होता है, यानी उसमें स्वर नहीं होता। अब देखिए हलंत लगा देते हैं तो भी ये स्वर रहित हो जाता है, और इसको ऐसे लिख देते हैं तो भी ये स्वर रहित हो जाता है। तो इसमें पहला अक्षर ऐसा है और दूसरा स्वर सहित होता है। आगे देखिए र के विभिन्न उपयोग, विभिन्न प्रयोग, स्वर सहित और स्वर रहित। यानी जब र साधारण लिखा हुआ है तो वो उसमें ए है, उसमें स्वर साथ में है, जैसे राम, सिर, आरती। लेकिन र के नीचे जब हलंत लगा देंगे तो उसमें र ए उसके साथ में नहीं है, तो उसको कैसे लिखेंगे? वो अक्सर वो वर्ण आधा हो जाता है। आधा होने के बाद ये जो वर्ण के रूप है ये र वर्ण है, ये र वर्ण के रूप है पदेन, जैसे कर्म, प्रेम, अग्र, ट्रक, ट्रेन, ड्रम। और ये र अक्षर का रूप है रेफ, जैसे सूर्य, सर्प, धर्म। और ये र अक्षर का, जैसे र के नीचे री की, ई की, री की मात्रा लगी हुई है तो ग्रह, नृप, कृषि। ये र का प्रयोग री की जगह किया जा रहा है, री आ रही है इसमें, ठीक है। र के साथ उ और ऊ की मात्रा कहाँ लगती है? र के साथ उ तथा उ की मात्रा नीचे न लगकर बीच में लगती है। जैसे र प्लस उ, तो र में उ की मात्रा कहाँ लगाएंगे? ना नीचे न लगाकर, ये देखो बीच में दिखाई दे रही है ना आपको, ऐसे लगती है। जैसे रुई, रुपया। और उ की मात्रा कैसे लगेगी? र लिखा, र में तो लगी ऐसे, और र में उ की मात्रा तो लगी ऐसे, और उ की मात्रा कैसे लगेगी? ऐसे। तो ये रू और ये रू, अंतर पता चल गया कि कैसे लिखते हैं, कैसे लगती है मात्रा। हिंदी भाषा में र का प्रयोग विभिन्न रूपों में किया जाता है। आपने रूप देखे ही हैं, पदेन और रेफ में और एक री में। शब्द में प्रयोग किए गए वर्ण विच्छेद। शब्द में प्रयोग किए गए सभी वर्णों को अलग अलग करके लिखना वर्ण विच्छेद कहलाता है। जैसे च च में से ये स्वर हटा देंगे, हलंत लगा देंगे और स्वर को यहाँ लिख देंगे। फिर आगे देखिए प्लस ड अड़ सॉरी ची अड़ी अड़ी है ये, तो ये ई की मात्रा अलग कर देंगे, यानी कि स्वर हटा दिया तो ई यहाँ लिख दी और ड ड को हलंत करके लिखेंगे। फिर आगे देखिए या, तो य को हलंत कर दिया, यानी स्वर इसके आगे आ गया, स्वर दिखा दिया। ऐसे ही बाकी और शब्द दिए हुए हैं, ये आप पढ़ लेना अपनी बुक से। अब हमने इस चैप्टर में क्या पढ़ा है? वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके और टुकड़े नहीं किए जा सकते वर्ण कहलाती है। स्वरों तथा व्यंजनों के क्रमबद्ध समूह को क्या कहेंगे? वर्णमाला। और वर्णों के दो भेद हैं, स्वर और व्यंजन, जो हमने जान लिए थे। और दो व्यंजनों के मेल मिले हुए रूप को क्या कहेंगे? संयुक्त व्यंजन। आपको समझ में आ गया होगा।